अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो ये है एक engagement vlog. तो हमने जैसा कि आपको लास्ट वीडियो में बताए थे कि हम आपको थोड़ा बताएंगे कि हमने कैसे प्रिपरेशंस करे थे, क्या करे थे। तो बहुत ज़्यादा काम में बिज़ी थे, तो हमसे जितना हो सका हमने उतना रिकॉर्ड किया, तो हम बस आपसे वही शेयर करने वाले हैं आज। तो पहले तो अब हम शॉपिंग पे निकले थे कि ब्राइडल का अच्छे से ड्रेस हो जाए और जो घर वाले हैं उनके भी अच्छे से हम कपड़े ख़रीद ले। तो यहाँ पे अभी हम थाने जाने के लिए निकले हैं। हम लोग यहीं से शॉपिंग करते हैं। हमें यहाँ के अलावा कपड़े कहीं पसंद नहीं आते। तो चलिए अब हम आपको एक शॉप की झलक दिखाते हैं। बस फिर हम सब ने यहीं से कपड़े ख़रीदे। हमारा एक दिन में ही सारी शॉपिंग हो गई थी। फिर उसके बाद हम दूसरे दिन से हमने सब केटरिंग्स वालों से टेस्टिंग के लिए सारे खाने मंगाए कि हमें क्या रखना चाहिए क्या नहीं। तो अलग अलग केटरिंग से खाने आ रहे थे टेस्टिंग के लिए, जिसमें से हमें कुछ पसंद नहीं आ रहा था। फिर एंड में हमने एक भटियारा किया जिसका खाना बहुत टेस्टी था और हमने वही फ़ाइनल किया। तो हम आपको एंड में बताएंगे कि हमने क्या मेन्यू रखे थे क्या नहीं रखे थे। तो यही सब भटियारों की तरफ से टेस्टिंग के लिए आ रहा था, तो हमने सोचा आपको हम ये भी बता देते हैं। फिर आ, सारे मेहमान आ चुके थे घर में थोड़े दिन के बाद, तो हमने फिर पूरियाँ किए। अगर आपको पूरियों की रेसिपी चाहिए तो आप हमारे चैनल पे चेक कर सकते हैं, हमने उसकी भी वीडियो डाले हैं। तो यहाँ पे हम बस पूरियाँ कर रहे थे। हमने आपको व्लॉग में बताए हैं कि पूरियाँ हम लोग देते हैं, हम बस इसीलिए ही पूरियाँ बना रहे थे। तो आप देख सकते हैं हमने माशाल्लाह से इतनी सारी पूरियाँ बनाए थे। फिर हमने उसको अच्छे से फ्राई करे थे। फिर हमने दुल्हन और दूल्हे के नाम का अल्फ़ाबेट भी बनाए थे, हमने उसको भी बहुत अच्छे से फ्राई करके बहुत अच्छे से बरी में डेकोरेट करे थे। तो चलिए अब हमने जो ड्रेसेस ख़रीदे थे तो उन लोग ने बोले थे ऑल्टरेशन के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, तो हम लोग बस अब वही लेने जा रहे थे। उन्होंने हमको कुछ फिफ्टीन डेज़ के बाद बुलाए थे, तो हम वही कलेक्ट करने जा रहे थे। तो बस अब हम फिर से वही शॉप पे जाएंगे कपड़े कलेक्ट करने के लिए। तो आप देख सकते हैं हम शॉप पे पहुंच चुके थे और हम बस बेसमेंट में जा रहे थे। तो हम ब्राइड का वेट कर रहे थे कि वो ड्रेस को पहन के देखेंगे। तो जब तक हमने सोचा हम आपको एक और झलक दिखा देते हैं शॉप की। तो ये देखिए जो ब्राइड का गाउन है वो रेडी है। उन्होंने ट्राई करके देखा, उनको बहुत अच्छे से आ गया था और हम सब ने भी ट्राई करके देखे थे। और फिर बस अब हम घर में घर पे जाने लगे थे।
फिर दूसरे दिन मेहंदी वाली आने आने वाली थी तो बस हम लोग ने मेहंदी लगाए, पर हम उसका वीडियो नहीं ले सके। घर में बहुत सारे मेहमान थे और ये जो हम आपको बता रहे हैं, ये है ज़मज़म पुलाव, ज़मज़म बिरयानी, आप इसे जो भी कहते हो। तो ये engagement की सुबह में हम लोग ने रखे थे खाना। और ये है शाही टुकड़ा, जिसे बहुत से लोग ब्रेड का मीठा कहते हैं, डबल का मीठा कहते हैं, बस वही रखे थे। अब है engagement की सुबह तो हम लोग बस यही चेक कर रहे थे कि सारी चीज़ें अच्छे से हो गई है नहीं। आप देख सकते हैं हमने बरी कुछ ऐसे सजाए थे, जिसमें है, ये है ग्रूमिंग सेट है। फिर भी इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड करना बाकी रह गई थी। हमने सोचा जितना है हम उतना ही वीडियो ले लेते हैं, फिर शाम में टाइम मिले ना मिले, हमें ये वॉच और रिंग को भी अच्छे से डेकोरेट करना था तो हम सोचे पहले हम ऐसे ही वीडियो ले लेते हैं, क्या पता शाम में टाइम मिले ना मिले। तो ये देख सकते हैं आपने, हमने ये रिंग दिए थे। और यहाँ पे अभी फ्रूट बास्केट आना बाकी है, मिठाइयाँ आना बाकी है। तो ये दूल्हे के सारे ड्रेसेस है, फिर दूल्हे के बाजू जो बैठते हैं उनके लिए ड्रेसेस है और अभी इसमें फूल हार वगैरह सब आना बाकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अभी आपको हम पूरियाँ भी बताएँगे जो हमने बनाए थे। ये तो लड्डू है, इसके पीछे आप यहाँ देख सकते हैं ये पूरियाँ है जिसका वीडियो हमने अपलोड करे थे, हमने उसको कुछ ऐसे डेकोरेट करे थे, आप देख सकते हैं। बस फिर हम सब तैयार होने में लग गए थे। इसके बाद खाना खाने के बाद दोपहर का यहाँ ये जो बास्केट है ये इसलिए खा लिया क्योंकि हम इसमें जो वॉच है और जो रिंग है हम इसमें रखने वाले थे। तो चलिए अब हम आपको एक हॉल का लुक बताते हैं। तो यही है वो हॉल जहाँ पे engagement हुई थी, आप एक झलक देख सकते हैं।
बस
फिर घर से निकलने से पहले हमने सोचा एक वीडियो ले लेते हैं जहाँ पे सब कुछ रेडी था। यहाँ पे जो चीज़ें आना बाकी थी जैसे कि कोट पैंट हो गया और फ्रूट बास्केट हो गई और जो हमारी रिंग और घड़ी थी जिसको डेकोरेट करना बाकी था हमने वो भी डेकोरेट कर चुके थे। तो बस ये हमने एक उसका ही छोटा सा वीडियो लिए हैं। फिर ये वो सामान है जो दूल्हे वालों ने लेके आए थे दुल्हन के लिए, तो हमने सोचा हम आपको इसका भी थोड़ा सा वीडियो बता देते हैं। ये अच्छे से जमावा नहीं है, पर हमसे जो भी चीज़ें कलेक्ट की गई आपसे शेयर करने के लिए हमने बस कलेक्ट करते गए। तो एक टेबल पे उनका सामान डेकोरेट किए थे, एक टेबल पे हमारा सामान डेकोरेट किए थे। तो चलिए आप अब बस वो भी देख लीजिए।
जिस दिन engagement थी, उस दिन हमारी बहन की बर्थडे भी थी तो ये केक दूल्हे वालों की तरफ़ से था, उन लोगों ने मंगाए थे, एक सरप्राइज़ था केक के साथ साथ तो वही बस हम लोग ने सेलिब्रेट किए, फिर चलते हैं हम खाने की तरफ़। तो यहाँ पे हमने पानी पूरी रखे थे, पानी पूरी के बगैर कैसे हो सकती है engagement, पानी पूरी तो सबको बहुत पसंद होती है। फिर यहाँ पे ये कुछ टेबल था तो हमने में ये सब रखे थे, स्टार्टर में ये दो स्टार्टर रखे थे और मेन कोर्स में हमने सालन रखे थे, नान रखे थे, बिरयानी रखे थे, जूसेस थे, आइसक्रीम बहुत सारे टाइप्स की थी, एक्चुअली हर टाइप की थी, पर हमको वीडियो निकालने में बस ये तीन टाइप ही मिले। बस यही था एक छोटा सा व्लॉग। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सपोर्ट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह।